नमस्कार, आप सभी लोगों का truth of astro life YouTube channel पर स्वागत है। आज का विषय है वास्तु के अनुसार शौचालय की दिशा कौन सी होनी चाहिए। एक समय था कि शौचालय की व्यवस्था घर के बाहर की जाती थी और आज के समय में जगह के अभाव और सुविधा के अनुसार शौचालय की व्यवस्था घर में और यहाँ तक कि प्रत्येक रूम में, यानी प्रत्येक कमरे के अंदर शौचालय की व्यवस्था की जाती है। इन सब के बावजूद घर या कमरे में शौचालय का स्थान वास्तु के अनुसार ही होना चाहिए, क्योंकि गलत दिशा में निर्माण से कई तरह के परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो आइए शौचालय एवं बाथरूम से संबंधित सात महत्वपूर्ण बातों को जानते हैं। नंबर एक, ईशान पूर्व और उत्तर दिशा में शौचालय नहीं बनाए। इन दिशाओं में शौचालय का निर्माण करने से धन हानि, मान सम्मान में कमी एवं किसी गंभीर रोग से पीड़ित होना पड़ सकता है। नंबर दो, वास्तु के अनुसार शौचालय का स्थान वायव्य कोण में या दक्षिण नैऋत्य के मध्य शुभ माना गया है। कमरे के अंदर भी आप इन्हीं दिशाओं में शौचालय का निर्माण करें। अटैच बाथरूम के लिए सर्वप्रथम आप कमरे की दिशाओं को जान लें, फिर उस रूम के वायव्य कोण में या दक्षिण और नैऋत्य के मध्य में शौचालय का निर्माण करें। नंबर तीन, ईशान कोण में, पूर्व में और उत्तर दिशा में जो कमरा हो उस कमरे में शौचालय का निर्माण नहीं करें, यानी ईशान, पूर्व और उत्तर दिशा के रूम में अटैच बाथरूम नहीं बनाएं। नंबर चार, सेप्टिक टैंक वायव्य कोण में ही बनाएं। वास्तु के अनुसार यही एक दिशा इसके लिए शुभ माना गया है। नंबर पाँच, टॉयलेट सीट इस प्रकार हो कि उस पर बैठते वक्त आपका मुख उत्तर दिशा की ओर हो, यानी शौच के समय आपका मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। पूर्व और पश्चिम दिशा की ओर मुख करके शौच नहीं करना चाहिए। नंबर छः, वास्तु के अनुसार शौचालय और बाथरूम एक साथ नहीं होना चाहिए, लेकिन आज के समय में शौचालय और बाथरूम एक साथ बनाया जाता है। तो आप इन इन दोनों के बीच में, यानी टॉयलेट सीट के बगल में एक मार्बल टुकड़ा का पट्टी लगा दें ताकि शौचालय का जल बाथरूम की ओर ना आ सके। नंबर सात, अंतिम टिप्स। वास्तुशास्त्र के अनुसार बाथरूम का दरवाज़ा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए।
वास्तु, ज्योतिष एवं मुहूर्त से जुड़ी सभी जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अत्यधिक शेयर करें ताकि अन्य लोग भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।